जय हिंद, जय बिहार। पंचायत चुनाव बीत चुका है। सारे प्रत्याशी जिस तरह से जनता के बीच अपना जो भी रुझान था, अपना जो भी बात था, जनता के बीच रखे और मुखिया का चुनाव जीते। आज हम उसी दरमियान पंचायती त्रिस्तरीय चुनाव बीत चुका है, उसी दरमियान हम उपस्थित हैं शिवदह पंचायत में और शिवदह पंचायत के हमारे साथ मुखिया हैं नीतीश सिंह जी, जो कि फर्स्ट बार मुखिया बनी है। इसके पहले दो बार 2006 से लेकर 2016 तक ऑफ कैमरा जैसे कि बात हुआ, सच्चिदानंद सिंह जी दो टर्म यहाँ से मुखिया रहे हैं और तीसरी बार यानी कि इनके घर में इनकी बहू नीति सिंह मुखिया बनकर आई हैं। सबसे पहले हमारे चैनल में आपका बहुत सारा स्वागत और बहुत सारी बधाई आपको जीत की।
आपको भी धन्यवाद, आपका भी स्वागत है। नौ वर्ष की शुभकामनाएँ, नौ वर्ष की शुभकामनाएँ और मकर संक्रांति की ढेर सारी बधाई।
आपने चुनाव जो लड़ा, पहली बार आपने चुनाव लड़ा है, तो चुनाव लड़ने के दरमियान काफ़ी सारी असुविधा सामने आई होंगी, काफ़ी सारी चुनौतियों को झेलना पड़ा होगा। जैसे कि मालूम चला यहाँ पे टोटल बारह प्रत्याशी थे, तो सबने अपना अपना दांव पेंच लगाया होगा। उस दरमियान आप अपने को कहाँ देख पाती थी?
मेरा एक ही फोकस था कि हमको जीतना है। आ, बाकी जितने प्रत्याशी हैं उन लोगों का एम था कि इन लोगों को हराना है और मेरा एक ही प्रयास था कि हमको जीतना है। बाकी सामाजिक काम मेरे ससुर जी, पति जी, ये लोगों का बहुत साल से है, पंद्रह साल बीस साल से है, या ये कहिए कि मेरे खून और ख़ानदान में ये है सामाजिक काम को करना, गरीबों का मदद करना, जिसका परिणाम है कि हम चुनाव जीते हैं।
सही बात है, नीति सिंह जो बोल रही हैं जिसका परिणाम है कि चुनाव जीती हैं। इसके पहले दो बार मुखिया रह चुके हैं इनके ससुर सच्चिदानंद सिंह जी जो हमारे साथी हैं, और किस तरह से इन्होंने दो टर्म में काम किया। पिछले बार ये लोग चुनाव नहीं लड़े, पिछले बार चुनाव लड़े थे?
पिछली बार चुनाव नहीं पैर टूट गया था, घूमने में दिक्कत था, चुनाव लड़े थे, कहीं घूम नहीं सके, इसलिए दूसरा कोई आदमी हो गया।
पिछली बार।
पिछली बार। अब इसके बाद फिर हुए तो हमको शिक्षा से ज़्यादा प्रेम है। इसके पहले मजरूल हक डिग्री महाविद्यालय तवरा बना चुके हैं इक्यासी में। उसके बाद चौरासी से टीचर ट्रेनिंग कॉलेज हमने शुरू किया, जो अभी आज भी चल रहा है। शिक्षा से हमको प्रेम है, पब्लिक के सेवा से प्रेम है। मैं पब्लिक के सेवा का काम बराबर करते आ रहा हूँ, मुझे विश्वास था। और फिर चौथा बार जब पैर अब ठीक हो गया, कुछ घूम रहे हैं, तो लोगों ने हमको फिर मुखिया के लिए खड़ा कराया, हम फिर हुए और पहले के अपने किए हुए कर्तव्य के मुताबिक लोगों के का जितना कल्याण किए हैं, लोग हमको फिर पुनः मुखिया यहाँ के जीता कर बना दिए।
अच्छा जैसे कि 2006 से 2016 तक यानी 10 साल आप मुखिया रहे तो उस दरमियान जो आपने काम किया उसका नतीजा कहीं नहीं मिला ना इस बार?
उसका नतीजा चारों तरफ मिल रहा है गांव गांव में रोड तैयारी है, अनेक जो है अढ़ाई सौ तीन सौ हरिजन लोगों का, गरीब लोगों का घर भी हमने तैयार करा दिया। लोगों को पैसा मिलता है आज का अट्ठाईस तीस लाख रिटायर होने के बाद। मैं शिक्षक था, रिटायर किया, बारह लाख रुपया मुझे भी मिला। ये सब पैसा पब्लिक काम में खर्च कर दिए। मैं स्वर्ण साधक हूँ, सोना बनाना जानता हूँ, पब्लिक का सेवा रात दिन करता हूँ। सुन लेता हूँ कि फलाना मेरा रात बिना खाए हुए सुबह पहुँच कर उसको दान मैं देता हूँ, और जो मांगता है आकर मैं पहचान नहीं देता हूँ। गरीबों को मैं, मुझे कमाना और बांटना मेरा यही काम है, ताकि गरीब जनता यहाँ खुशहाल रहे। गरीबों का कल्याण कैसे हो मैं रात दिन इसी काम में लगा रहता हूँ। मैं अपने पंचायत का विकास तो करता ही हूँ, साथ साथ पूरे प्रखंड पर मेरा नज़र रहता है कि प्रखंड का विकास कैसे हो। मैं पूरा प्रखंड के विकास में लगा रहता हूँ। चारों तरफ की जनता का कल्याण मुझसे हो। जितना कल्याण होता है, जितना मुझे खर्च होता है, उतना ज़्यादा मुझे खुशी होती है। गरीबों को दान करने में मेरा मन आगे लगता है। और ये वजह है कि हमारा जैसे यहाँ के पब्लिक हमको फिर मुखिया बना दी।
अच्छा जैसे कि हम आए तो रोड के पास मैंने देखा पीएम के वी वाई का स्कूल यहाँ पे चलता है, गवर्नमेंट संस्था से है वो?
हाँ, ये गवर्नमेंट के थ्रू ही चलता है।
तो ये जो पीएम के वी वाई ला संस्था जो चलता है वो आप लोग के माध्यम से ही चलता है?
जी हाँ, ऊपर से सरकार पे प्रधानमंत्री कौशल रोजगार योजना है, जिसके लिए मैं बिल्डिंग भी दिया हूँ और साथ साथ रहकर मदद करके चलवाता भी हूँ। इसमें बारह तेरह विभाग थे, आजकल कुछ कम हुआ है, जो फिर जनवरी से पूरा कर लिया जाएगा। उसके लिए भी मैं तत्पर रहता हूँ और इसमें जो वर्कर है काम करने वाले, वो भी तत्पर रहते हैं। और लोग सरकार को धोखा देते हैं कमाने के लिए, हम कमाने के लिए नहीं है, अपना पब्लिक का सेवा अपना गंवा देते हैं, लोगों को बांटते हैं ताकि पब्लिक खुश रहे।
कब से ये चल रहा है?
ये चल रहा है आज छः सात साल हुआ लमसम तारीख।
रोजगार भी न दिया जाता है जो लोग ट्रेनिंग
इसमें रोजगार भी दिया जाता है, जैसे लोग मोबाइल बनाते हैं, लोहा का लकड़ के जोड़ते हैं, इसमें कितना बारह तेरह विभाग है, वो सब का जो लोग कर लेते हैं उनको नौकरी भी दी जाती है।
इलेक्ट्रिशियन हो
और जो मेरे यहाँ टीचर ट्रेनिंग करते हैं उनकी भी बहाली हो जाती है। आज तक लगभग पाँच तिरासी से लेकर हमारे यहाँ ट्रेंड टीचर पाँच हज़ार लोग कम से कम सरकारी काम करते हैं, जिनको वेतन मिलता है, जिससे उनके परिवार का भरण पोषण चलता है।
कौन कौन सा कार्य अपने कार्यकाल में आपने किया है?
कार्यकाल का सीमा बताएं आपसे, डिग्री कॉलेज बनवाए हैं, ट्रेनिंग कॉलेज बनवाए हैं, दुबन मुखिया रहे हैं, मुठिया पंचायत देखिए सवितानंद सिंह लिखा है, धर्मशाला बनवाए हैं, जो पंडाल बनवाए हैं जग करने के लिए, हर साल जग होता है, इस पर सवितानंद उपासक लिखा हुआ है। संतों के रहने के लिए मैंने मकान बनवाया है, इसमें सवितानंद उपासक लिखा हुआ है। संतों के रहने के लिए मैंने मकान बनाया, इसमें मेरी पत्नी पुकारी देवी का नाम लिखा हुआ है। रात दिन पब्लिक का ही हम काम करते हैं, घर पर कोई काम नहीं, चेमनी भट्टा है, इसमें कुछ दूसरा रोजगार लेबर काम करते हैं और जीते खाते रहते हैं।
कैसे पब्लिक का कल्याण हो, मेरा यही काम है। मेरा उम्र भी पचासी छियासी साल का हो गया, रात दिन मैं पब्लिक काम में लगा रहता हूँ। उन्नीस सौ बयासी में घोड़ा पर चढ़ने में हमको राष्ट्रपति पुरस्कार मिला हुआ था। अभी भी मेरे पास घोड़ा था ये आजकल तक। मैं अपने शरीर से मेहनत करता हूँ, निरोग रहता हूँ। मेरा पैर टूट गया, पैर टूटने के पहले कोई सुई दवाई तक मेरा नहीं हुआ। क्यों? कि मैं रात दिन दौड़ते रहता हूँ, काम करता हूँ, जैसे मैं रोगी नहीं होता।
तो आप देख सकते हैं किस तरह से सच्चिदानंद सिंह समाज सेवा में तत्पर हैं, समाज सेवा में लगे हुए हैं। जगशाला हो गया, धर्मशाला हो गया, विद्यालय हो गया, डिग्री कॉलेज हो गया, तमाम चीज़ें जो है इन्होंने अपने ज़िंदगी में अपने कार्यकाल में बनाए हैं।
डिग्री
अब इनकी जो है पतो बहू जो है निति सिंह, वो चुनाव जीती हैं और चुनाव जीती हैं तो अब जाहिर सी बात है दस साल में किए हैं तो आने वाला जो पाँच साल है यानी कि इक्कीस से इन लोग को पदभार मिला है, तो उस दरमियान ये लोग जो है काम करने का सबसे मुख्य मुद्दा क्या है पंचायत का आपका?
एम ए पी एच डी है। पब्लिक का कल्याण,
मुख्य मुद्दा है कि घर घर जाके समस्याओं को समझ के सबसे पहले शौचालय का व्यवस्था, रहने के लिए घर का व्यवस्था, पानी का, बिजली का, स्वास्थ्य का और सड़क का,
जिससे पब्लिक का कल्याण हो।
सारी समस्याओं को दूर करना है।
शौचालय की आपने बात करी, बिहार में शौचालय का जो पैसा आता है बारह हजार रुपये, जो आवास का पैसा आता है डेढ़ लाख, एक लाख बीस हजार, हर जगह का स्थिति है, लेकिन उसमें पूर्ण रूप से पूरा पैसा नहीं मिल पाता है गरीब लोगों को, जो भी उसके ला, लाभान्वित है उनको नहीं मिल पाता है।
इस बार पूरा पैसा मिलेगा।
बारह हजार मिलेगा?
हाँ, टोटली पैसा मिलेगा। वो फंड सरकारी जो भी आएगा वो गरीबों के हित के लिए आएगा।
दस साल पहले
अब पर्सनल पर्सनल तौर पे देखा जाए तो मेरे लिए बहुत कुछ है। मेरे यहाँ लक्ष्मी जी भरी पड़ी हैं।
हम्म, हम्म।
जो भी जो भी सरकारी स्कीम होगा, जो भी सरकारी पैसा आएगा, वो सिर्फ गरीबों के कल्याण में ही लगेगा।
तो आपके यहाँ लक्ष्मी जी भरी पड़ी है, फिर मुखिया चुनाव लड़ने के पीछे क्या लक्ष्य था?
बस समाज का समाज का सेवा करना।
समाज का सेवा करना, पैसा का लालच तो नहीं है?
बिल्कुल नहीं है। देखिए मेरे पास कितना कुछ है।
बिल्कुल। तो ये लोग जो है इनके पास लक्ष्मी भरी पड़ी हुई है, ये भी एजुकेटेड हैं, पढ़ी लिखी हैं, इसके पहले दो बार लोग मुखिया रह चुके हैं। और इनका जो एक होता है ना, समाज सेवा करने के लिए एक पद चाहिए, ऐसे तो आप समाज सेवा कर नहीं पाएंगे, बिल्कुल सत्य है। तो उस पद को हासिल करने के लिए, उस पद को लेने के लिए ये लोग मुखिया का चुनाव लड़े, जीत चुके, और जीतने के बाद शौचालय हो, आवास हो, मनरेगा, मनरेगा का स्थिति आपके पंचायत में क्या है?
मनरेगा का स्थिति सही है।
पूरा पैसा मिलता है?
जी, पहले बीच में कम मिलता था, पहले मिलता था, और आज भी हम रहेंगे तो पूरा मिल वही करेगा। अपना विश्वास होना चाहिए, जैसा विश्वास करेंगे वैसा फल हमको मिलेगा। हमको पूर्ण उम्मीद है कि सरकार धोखा नहीं देगी, हमको पैसा देगी और पूर्ण पैसा पब्लिक काम में लगाएंगे, जिससे पब्लिक का कल्याण हो, लोगों का खर्च चलता रहे। इसलिए हम सब काम करने के लिए तैयार हैं, कोई भी काम दे सकते हैं, हम कर सकते हैं।
शिवदह पंचायत की जनता से अंत में क्या अपील करना चाहेंगे?
शिवते पंचायत जनता से अपील करना चाहता हूँ कि बहुत आपस में लोग केस पेश है, सब केस करवा देंगे। जितने लोगों के पास, गरीबों के पास घर नहीं है, पहले भी अढ़ाई सौ घर हम बनवा चुके हैं। अभी में हमारे पहले जो मुखिया थे कोई घर द्वार नहीं बनवाए हैं। हम प्रयास करें कि जितना गरीब का घर द्वार नहीं हो, पीने का पानी नहीं हो, सब व्यवस्था करेंगे ताकि पब्लिक हमारा खुशहाल रहे, कभी कंप्लेन नहीं करे, बराबर ख्याल रखेंगे किसी पब्लिक को कोई तकलीफ नहीं होने पाए। तकलीफ दूर करना ही मेरा काम रहेगा।
तो आपने सुना सच्चिदानंद सिंह जी जो पूर्व मुखिया रह चुके हैं, इन्होंने किस तरह से बयान दिया कि जो भी समस्या है उसको निदान करने में, ताकि पंचायत में कोई समस्या उत्पन्न ना हो, गरीब गुरबा शोषित वंचित पिछड़ा जितना भी है कभी उंगली ना उठाए कि मुखिया जी काम नहीं किए। इस तरह से ही काम करने का काम करेंगे। अंत में अपने पंचायत की जनता से कुछ अपील।
पंचायत की जनता से यह यही अपील है कि वो हमेशा अपना स्नेह हम सब पे बनाए रखें।
तो स्नेह अगर पंचायत की जनता का इनके ऊपर बनता है तो जाहिर सी बात है इनका भी स्नेह पंचायत की जनता पे बनेगा, क्योंकि जो ताली बजती है दोनों हाथ से बजती है, एक हाथ से नहीं बजती है।
कह रहे हैं, कह रहे हैं कि सरकार पैसा देती है उसे तो बनवाते ही हैं, साथ साथ गुप्त सी I D बहाल करके पता लगाया जाए, अपने पास से ये लोग गरीबों को पैसा देकर उनको हम कल्याण करते हैं। जो सी I D बता सकता है कि जैसे पब्लिक का कल्याण हो इसके लिए मेरा खून भी देना पड़े तो मैं देने के लिए तैयार रहता हूँ। मेरे पास कोई कमी नहीं है, सरकार के पैसा का लाए मैं अपने पैसा से लोगों का उद्धार करता हूँ।
हम कह सकते हैं कि एक आज़ादी के समय वीर कुंवर सिंह थे इसी बिहार की धरती के, और आज एक हमारे साथ सच्चिदानंद सिंह है जो सिवान की धरती पे महाराजगंज के शिवदह पंचायत से किस तरह से इनका हौसला बुलंद है, राष्ट्रपति से पुरस्कार ले चुके हैं। और आज देखा जाए तो किस तरह से बोल रहे हैं कि खून का कतरा भी देना हो तो हम देने के लिए तैयार हैं, अपने पंचायत की जनता के लिए, अपने क्षेत्र की जनता के लिए। तो इस तरह का हौसला इस पचासी छियासी साल की उम्र में, जाहिर सी बात है कि आज भी जो हो खून है वो जनता के लिए है, और जो उनका त्याग है वो जनता के लिए। पैर टूट गया लेकिन लड़ाई जारी है, पुनः जीवित होकर के पुनः जीवनदान पा करके और जनता के बीच जा रहे हैं, जो काम किए हैं वो गिना रहे हैं, और गिनाए काम किए तभी जनता ने इनको आशीर्वाद दिया, प्यार दिया, स्नेह दिया। तो आज निति सिंह इस पंचायत की, शिवदह पंचायत की मुखिया बनी। और किस तरह से, अंत में एक बात कि किस तरह से जो जोश और जुनून के साथ बात कर रहे हैं, आज के समय में नवयुवक भी बात नहीं करेंगे। ऐसा मुखिया अगर जिस पंचायत को मिल जाए तो उस पंचायत का कल्याण होना संभव ही है, ना का तो कोई सवाल ही नहीं बनता है। हमारे साथ जुड़ने के लिए शिवदह पंचायत की सभी सम्मानित जनता एवं हमारे जितने भी दर्शक हैं सभी को बहुत सारा धन्यवाद एवं शुभकामनाएं।